हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका UPITIINSTRUCTOR के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं आपको ये बताने के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ कि न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स जो आपके कोटा में स्थित है, इसमें कुछ बीटेक और बीई के छात्रों के लिए कुछ भर्तियाँ आई हैं। इसी के रिगार्डिंग में ये वीडियो है जो मैं आज आपको बता रहा हूँ। तो इसका विज्ञापन संख्या है जीरो दो दो हज़ार बाईस, पोस्ट कोड है डबल टू टू ज़ीरो वन, पद का नाम है तकनीकी अधिकारी डी सॉफ्टवेयर डेवलपर। देखिए ये समूह एक ही है, गजेटेड वैकेंसी, गजेटेड ऑफिसर के लिए वैकेंसी है। इसमें रिक्तियों की संख्या की अगर मैं बात करूं तो जो दो हैं वो जनरल कैटेगरी पे वैकेंसी है। वेतनमान की अगर मैं बात करूं तो सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये है, जिसका पे लेवल है ग्यारहवीं में नंबर वन। तो देखिए पात्रता के लिए भारत का नागरिक और आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि को अधिकतम चालीस वर्ष इसमें आयु है कि अगर आपकी लास्ट डेट से चालीस वर्ष तक के अंतर्गत आप हैं तो आप इस फॉर्म को भरने में एलिजिबल हैं। शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करें तो कुल जो आपका परसेंटेज है उसमें कम से कम आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। सिक्सटी परसेंट से कम के स्टूडेंट्स जो हैं बी बी टेक में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और साथ ही साथ अगर एक्सपीरियंस की बात करूं तो चार वर्षों का अनुभव होना चाहिए और एंगुलर जेएस या रिएक्ट जेएस में एक वर्ष का अनुभव, नोड जेएस में एक वर्ष का अनुभव होना चाहिए, जावा या P H C, H T M L, C S C या पाइथन का ज्ञान जरूरी है। और साथ ही साथ अगली जो पोस्ट है जिसका पोस्ट कोड है डबल टू टू ज़ीरो टू, इसमें भी पद का जो नाम है वो तकनीकी अधिकारी है डी, I T अवसंरचना तथा साइबर सुरक्षा के बारे में इसमें जो आपकी पोस्ट है। इसमें रिक्तियों की अगर संख्या की बात करें तो दो हैं, वो भी जनरल कैटेगरी के लिए पोस्ट हैं। इसमें कोई भी कैटेगरी के आप हों आप डाल सकते हैं, भले आप जनरल हों, S C, S, S T, O B C, किसी भी कैटेगरी में हो आप अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी से। वेतनमान की अगर बात करूं तो सेम है, पात्रता के लिए भी कंडीशन सेम है। और शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करूं तो आपका जो है सिक्सटी परसेंट कम से कम होना चाहिए, इससे कम आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और योग्यता की अगर आवश्यक योग्यता जो वार्षिक वर्षों का आपका जो अनुभव है इसकी मैं बात करूं तो इसमें भी चार सालों का अनुभव और वैध सर्टिफिकेट एथिकल हैकिंग में आपका होना चाहिए। इसमें पोस्ट कोड थ्री की अगर मैं बात करूं तो डबल टू टू ज़ीरो थ्री इसका पोस्ट कोड है। इसमें पद का नाम सेम है, तकनीकी अधिकारी डी। इसमें भी IT अवसंरचना के जो IT cell के हेड हैं इसके लिए वैकेंसी आई है। तो ये भी राजपत्रित यानी कि गजेटेड जॉब है, इसमें भी एक वैकेंसी है। पात्रता की अगर मैं बात करूं तो भारत का नागरिक और आवेदन की अंतिम तिथि से चालीस वर्ष से कम उम्र होना चाहिए।
शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करें तो 60 परसेंट से एबव के स्टूडेंट्स जो बी बी टेक धारक हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी विंडोज़ लाइनक्स सर्वर का सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए, साथ ही साथ नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेशन एवं IT का ज्ञान होना चाहिए और चार सालों का अनुभव होना चाहिए। तो देखिए, चयन प्रक्रिया की अगर बात करें तो आप अभ्यर्थियों का चयन साक्षात्कार में अभ्यर्थियों के प्रदर्शन के आधार पर किया जाएगा। इस जो आपका वेब फॉर्म है इसमें आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर आपका जो है वो सिलेक्शन किया जाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे इसका आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये है और इसमें ये सारी डिटेल्स हैं जिन्हें आप पढ़ सकते हैं। विज्ञापन में निर्धारित अनुभव की अवधि की गणना आवेदन प्राप्त करने के अंतिम अवधि यानी कि दो चार इसकी दो अप्रैल 2022 इसकी लास्ट डेट है। इसके पहले पहले तक आपका जो एक्सपीरियंस है वो काउंट किया जाएगा। और आयु की अगर बात करें तो वो भी दो अप्रैल 2022 के पहले तक आपकी आयु है जो काउंट करी जाएगी। तो ये थी आज की अपडेट। तो जो हमारे बी बी टेक धारक हैं उनके लिए वैकेंसी है। यहाँ आप इस वेबसाइट का लिंक देख सकते हैं W W W dot N F C dot G O V dot in. इस वेबसाइट से जाकर आप डायरेक्टली फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.